दोस्तों, Dogs Junction में आप लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो में लोग बात करेंगे top five things you should know before owning a Rottweiler dog breed. सबसे जो पहली चीज़ निकल के आती है, rottweiler dog breed एक गार्ड डॉग ब्रीड है प्लस फैमिली डॉग ब्रीड है। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान देना चाहिए अगर आप फैमिली में रख रहे हो कि अपने डॉग को प्रॉपर सोशलाइज कराओ टाइम टू टाइम। अगर अपने डॉग को सोशलाइज नहीं कराओगे या फिर अपने डॉग को ज़्यादा बांध के रखोगे rottweiler जैसी डॉग ब्रीड को, तो वो काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव हो जाएंगे आगे चल के, जिसके चलते ही आपको प्रॉब्लम होएगी। तो अगर आप उस प्रॉब्लम से बचना चाहते हो तो बचपन से अपने डॉग को प्रॉपर सोशलाइज कराने की कोशिश ज़रूर करना, जिसके चलते आपका डॉग बेवजह एग्रेसिव ना हो, किसी के ऊपर अटैक ना करे और ना बेवजह किसी को अच्छा खासा डैमेज पहुंचाए। क्योंकि rottweiler एक ऐसी डॉग ब्रीड है जिसने अगर किसी के ऊपर अटैक कर दिया तो सामने वाले को वो अच्छा खासा डैमेज पहुंचा सकती है बिना ज़्यादा अपनी ताकत लगाए, क्योंकि उसकी बाइट फोर्स काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, उसमें पावर काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर वो पूरी जान लगाए तो वो किसी को भी ईजिली मार तक सकती है, इतनी ज़्यादा पावरफुल डॉग ब्रीड है। तो इसके चलते आपको इस चीज़ का ध्यान ज़रूर देना चाहिए। rottweiler dog breed को आप बच्चों के साथ रख सकते हो। दूसरा पॉइंट कि आप rottweiler को ईजिली रख सकते हो बच्चों के साथ, बस आपको अपने डॉग को, जैसे मैंने आपको पहले बताया, सोशलाइजेशन का ध्यान देना चाहिए। अगर आपके घर में पहले से बच्चे हैं तो आप बेझिझक ले आओ, आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बच्चों के साथ वो काफ़ी अच्छे तरीके से रहेंगे, साथ में वो बच्चों को प्रोटेक्ट भी करेगा। अगर घर में कोई चोर या फिर वैसे कुछ आते हैं तो वो अपने आप ही हैंडल करके चोर के ऊपर अटैक कर सकता है। आपके घर में जितने भी फैमिली मेम्बर हैं उन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। आपको इस चीज़ का ज़रूर ध्यान देना चाहिए। rottweiler dog breed एक, अगर मैं बात करता हूँ तीसरे पॉइंट की, तो ये एक काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक डॉग ब्रीड कह सकते हो, क्योंकि अगर आप इसे एनर्जेटिक डॉग ब्रीड इस सेंस में कि अगर इसे आप एक्सरसाइज नहीं कराओ या फिर घुमाओ फिराओगे नहीं, ये घूमना फिरना इन्हें बहुत ज़्यादा पसंद होता है, उछल कूद करना काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है। लेकिन अगर आप नहीं कराते किसी रीज़न के चलते और कई टाइम अपने डॉग को घर में रखते हो कि घर में प्रॉपर थोड़ा बहुत घुमा दिया या फिर थोड़ा सा बाहर लेके ज़्यादा नहीं घुमा फिरा रहे, डाइट प्रॉपर दे रहे हो इसे हैवी, तो आपका डॉग बहुत ही जल्दी वेट पुट ऑन कर लेगा, जिसके चलते आपके डॉग के जॉइंट्स के ऊपर भी लोड आ सकता है। आपको इस चीज़ का ज़रूर ध्यान देना चाहिए। rottweiler dog breed एक इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड है। नंबर फोर, आपको इसे प्रॉपर नई चीज़ें सिखाती रहना चाहिए। अगर आप अपने डॉग को रख रहे हो घर के अंदर rottweiler dog breed को, तो आपको इसे हमेशा नई नई चीज़ें सिखाना चाहिए। कुछ भी आप चीज़ सिखा रहे हो वो आपको इसे ज़्यादा टाइम तक रिपीट नहीं करनी पड़ेगी। आप इसे एक दो बारी सिखाओगे, तीसरी बारी चौथी बारी अपने आप ही सीख जाएगा, आपको रिवर्ट कर देगा। जो भी आप चीज़ें सिखा रहे हो, जैसे हैंडशेक हो गया, हेलो से हो गया, कोई भी आप कमांड सिखा रहे हो, रिलीज़ की कमांड इन डॉग के लिए मस्ट होती है। बेवजह अगर किसी के ऊपर अटैक कर रहे हैं तो आप रिलीज़ कहते हैं आप उसे ला सकते हो, हील की कमांड कर सकते हो, इन तरीके की कमांड को आप ईजिली सिखा सकते हो, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब हम बात करते हैं क्या नंबर पाँच पॉइंट की ये डॉग ब्रीड को आप अपार्टमेंट में रख सकते हो। देखो जैसे मैंने आप लोगों को बताया, ये डॉग ब्रीड एक एनर्जेटिक डॉग ब्रीड है, इसे स्पेस की रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन अगर आप इन्हें अपार्टमेंट में रखते हो तो आपको एक चीज़ का खास ध्यान देना पड़ेगा कि आप या तो डॉग ट्रेडमिल ले लो या फिर आप अपने डॉग को सवेरे शाम लंबे लंबे वॉक पे लेके जाओ, क्योंकि rottweiler dog breed एक ऐसी डॉग ब्रीड है जिसे कि अगर आप कम स्पेस में रखोगे तो ये बेवजह एग्रेसिव हो सकते हैं, क्योंकि इनकी एनर्जी बर्न नहीं होगी, उसके चलते घर में थोड़ा बहुत उछल कूद करेंगे, एग्रेशन शो कर सकते हैं। तो प्रिकॉशन आप पहले से लेके चलो कि हाँ भाई अगर हमारे घर में सूटेबल नहीं है तो हम Rottweiler के जाएंगे, किसी और डॉग ब्रीड पे चले जाएंगे। ऐसे नहीं होना चाहिए कि आप डॉग ब्रीड के चलते ही डॉग को लेके आओ फिर बाद में उसे छोड़ रहे हो। आप पहले अपने हिसाब से देखो, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, फिर आप देखो हमारे रिक्वायरमेंट में ये पांच डॉग ब्रीड सेट बैठ रही है, उस हिसाब से फिर आप एक डॉग लेके आ सकते हो जो भी आपको उसमें से बेस्ट लगता है कि हाँ ये डॉग ब्रीड हमारे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा सही है और घर में भी काफ़ी ज़्यादा सूटेबल रहेगा। तो इन चीज़ों का आप लोग ज़रूर ध्यान देना जिसके चलते आपको प्रॉब्लम ना आए और आप ईजिली रख सकते हो। बाकी rottweiler dog breed को आप इजीली रख सकते हो, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर हम बात करते हैं हॉट क्लाइमेट में भी आप इजीली रख लोगे, आपको ऐसा कुछ नहीं है कि ज़्यादा ग्रूमिंग मांग रहे हैं ऐसा कुछ है। ये easy to groom dog breed है, आपकी आप अगर इनकी ग्रूमिंग भी ईजिली कर सकते हो। आप अगर इनकी कंघी हफ्ते में एक बारी भी करोगे ना तो भी इनका काम चल जाएगा, लेकिन शेडिंग सीजन में आपको दो दिन छोड़ के एक बारी, मतलब दो दिन छोड़ दिए फिर एक बारी कर दी, फिर दो दिन छोड़ दिए फिर एक बारी कर दी, आप इस तरीके से भी करोगे तो इनके लिए काफ़ी ज़्यादा सही रहेगा, जिसके चलते इनका कोट काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेगा। तो इन चीज़ों का आप लोग को ज़रूर ध्यान देना चाहिए। बाकी Rottweiler का जो लाइफ स्पैन होता है, अगर आप प्रॉपर अच्छे तरीके से केयर हर चीज़ करोगे तो वो तेरह से पंद्रह साल का लाइफ स्पैन इनका निकल जाता है ईजीली। काफ़ी अच्छी डॉग ब्रीड रखने को आप ईजीली रख सकते हो। बाकी आप लोग बताना कि आपकी Rottweiler dog breed favourite है या नहीं है। नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हो वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बता सकते हो। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।